दोस्तों ये है Realme 8, जो Realme का सबसे ज़्यादा बढ़िया Mobile है। ये आपको मिलता है दोस्तों पंद्रह हज़ार का। लेकिन इसी बजट के अंदर Redmi ने एक लेटेस्ट लॉन्च कर दिया अपना Mobile Redmi का Note 10T, जो आपको मिलता है दोस्तों चौदह हज़ार का। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा कि आपको एक हज़ार महंगा Realme 8 लेना चाहिए या फिर Redmi का Note 10T लेना चाहिए चौदह हज़ार में। तो दोस्तों वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। बात करें दोस्तों सबसे पहले कैमरे के बारे में, तो Realme 8 में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं और इसके अंदर आपको दोस्तों कैमरे जो मिलते हैं उसमें मेन कैमरा है पहला चौंसठ मेगापिक्सल का, दूसरा आठ, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट है इसका सोलह मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस दोस्तों इसके अंदर आपको बहुत बढ़िया मिल जाती है। वहीं दूसरी तरफ Note 10T के अंदर आपको पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला अड़तालीस मेगापिक्सल का, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट है आठ मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की जो परफॉर्मेंस है वो आपको Realme 8 के अंदर ही ज़्यादा बढ़िया मिलती है। कैमरे को लेकर Realme 8 ही ज़्यादा बढ़िया है Redmi के Note 10T से। अगर आपको कैमरे की वजह से ही Mobile लेना है तो आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा Realme 8 ही। इसके अलावा दोस्तों बात करें डिस्प्ले के बारे में, तो Realme 8 के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ मिल जाता है 6.5 इंचज़ के आसपास, लगभग साढ़े छः इंच की डिस्प्ले है इसके अंदर भी। Note 10T के अंदर भी आपको साढ़े छः इंच के आसपास डिस्प्ले दी गई है। लेकिन दोस्तों बहुत बड़ा फ़र्क ये है, इसके अंदर तो आपको एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है, लेकिन Redmi के Note 10T के अंदर आपको IPS display दी गई है। तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है उसके अंदर काफ़ी बड़ा फ़र्क है। इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी और ज़्यादा बेटर दी गई है Redmi के Note 10T से। इसके अंदर आपको डिस्प्ले में 60 हर्ट्ज़ का ही रिफ्रेश रेट दिया गया है Realme 8 में, लेकिन दोस्तों Redmi के Note 10T के अंदर ये खूबी ज़्यादा बढ़िया है, उसके अंदर आपको डिस्प्ले के अंदर 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। तो यूज़ करने में वो आपको और ज़्यादा स्मूथ मिल जाएगा इस Realme 8 से। लेकिन दोस्तों रिफ्रेश रेट से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है डिस्प्ले की क्वालिटी, जो आपको Realme 8 के अंदर ही ज़्यादा बढ़िया दी गई है। इसकी डिस्प्ले मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। दोस्तों डिज़ाइन इसके अंदर आपको दिया गया है पंच होल कैमरे वाला। Note 10T के अंदर भी आपको पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन मिलता है, लेकिन इसमें आपको कैमरा लेफ्ट साइड पर दिया गया है और Note 10T में आपको बीच में मिल जाता है। लेकिन दोस्तों डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो इसी के अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया मिलती है। डिस्प्ले के जो कलर्स हैं Realme 8 के वो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे मिल जाते हैं। ब्राइटनेस भी इसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा अच्छी दी गई है। तो दोस्तों अगर आपको चौदह पंद्रह हज़ार के बजट में Mobile लेना है Redmi Note 10T में या फिर Realme 8 में, तो Realme 8 ही आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा, ज़्यादा बढ़िया डिस्प्ले के लिए। तो इसके अंदर आपको कैमरा भी क्वालिटी वाइज ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है Note 10T से। और इसके अंदर दोस्तों आपको दूसरी खूबी डिस्प्ले की क्वालिटी वो भी इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया दी गई है। और दोस्तों Realme 8 के अंदर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, इसमें डिस्प्ले के अंदर ही फिंगरप्रिंट स्कैनर है। Note 10T के अंदर आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है, पावर के बटन के अंदर साइड में फिंगरप्रिंट स्कैनर है उसके। तो ये खूबी आपको Realme 8 में ज़्यादा बढ़िया मिलती है।
आप कमेंट करके बताइएगा आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में पसंद है या फिर डिस्प्ले के अंदर। मुझे इन डिस्प्ले पसंद है। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको डिज़ाइन मिल जाता है सिल्वर कलर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया। Note 10T का भी डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया है, लेकिन एक चीज़ में दोनों नॉर्मल हैं, डिज़ाइन की क्वालिटी दोनों में प्लास्टिक के टाइप की ही दी गई है। इसके अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं, लेकिन Note 10T के अंदर ये कमी है, उसके अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ नहीं लगा सकते। या तो दो सिम कार्ड लगाइएगा या फिर एक सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड। इसके अलावा दोस्तों टाइप सी पोर्ट इसके अंदर भी दिया गया है। Redmi के Note 10T के अंदर भी आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाता है। राइट साइड पर इसमें वॉल्यूम के बटन्स और पावर का बटन है, उसके अंदर भी आपको साइड में वॉल्यूम के बटन्स पावर का बटन दिया गया है राइट साइड पर। इसमें आपको नॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है, लेकिन Note 10T के अंदर आपको I R blaster भी दिया गया है, जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है, टीवी वगैरह आप उससे चला सकते हैं। दोस्तों पंद्रह हज़ार में Realme 8 में आपको दी गई है चार जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज, लेकिन Redmi के Note 10T में चौदह हज़ार में दी गई है चार जी बी रैम चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। तो रैम तो दोनों में बराबर है, लेकिन स्टोरेज आपको Realme 8 में ज़्यादा मिल जाती है, एक हज़ार ज़्यादा कीमत में, ज़्यादा बड़ा फ़र्क नहीं है कीमत में, लेकिन स्टोरेज में बड़ा फ़र्क है। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर भी और Note 10T में भी दोनों के अंदर आपको एंड्रॉइड का 11 वर्जन मिल जाता है, इस चीज़ में दोनों बढ़िया हैं। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो इसके अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की, Note 10T के अंदर भी पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, लेकिन बड़ा फ़र्क है दोस्तों चार्जर को लेकर। इसके साथ आपको मिलता है तीस वॉट का fast charger, Note 10T के अंदर आपको अट्ठारह वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है, तो ये खूबी ज़्यादा बढ़िया है। ज़्यादा फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट आपको Realme 8 में दिया गया है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में, तो इसके अंदर आपको मिलता है मीडियाटेक का G ninety five processor. Note 10T के अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 700 प्रोसेसर। अब देखिए दोस्तों, अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं तो Note 10T भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, हैवी यूज़ के अंदर उसमें भी आपको दिक्कत नहीं होगी, और Realme 8 के अंदर भी आपको बहुत बढ़िया प्रोसेसर दिया गया है। परफॉर्मेंस को लेकर ये भी बहुत अच्छा है, लेकिन एक खूबी है ऐसी जो आपको Realme 8 में नहीं मिलती, Note 10T के अंदर मिल जाती है। Realme 8 दोस्तों फोर जी Mobile है, लेकिन Note 10T आपको फाइव जी Mobile मिलता है। वो Mobile फाइव जी है, वो खूबी इसके अंदर आपको बहुत बढ़िया मिल जाती है। तो दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं इन दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको दोनों में से कौन सा लेना चाहिए, Note 10T लेना चाहिए चौदह हज़ार में या फिर Realme 8 पंद्रह हज़ार में। तो दोस्तों मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपको Realme पे ज़्यादा भरोसा है या फिर Redmi पे, और इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस में ज़्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए तो आप दोनों में से कोई सा भी खरीद सकते हैं, दोनों काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपको फाइव जी Mobile लेना है तो आप Note 10T ही खरीदिएगा, उसके अंदर आपको फाइव जी का सपोर्ट दिया गया है। तो Note 10T के अंदर आपको दो खूबियाँ बढ़िया मिलती हैं, एक तो बहुत अच्छी परफॉर्मेंस, दूसरा फाइव जी का सपोर्ट। लेकिन दोस्तों Realme 8 के अंदर आपको पांच खूबियाँ बढ़िया दी गई हैं। एक तो इसके अंदर भी आपको परफॉर्मेंस बढ़िया मिल जाती है, दूसरा इसके अंदर आपको डिस्प्ले बहुत बढ़िया दी गई है, तीसरा इसका कैमरा ज़्यादा बढ़िया है, चौथा इसके अंदर आपको बैटरी बैकअप ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगा, चार्जर भी ज़्यादा फास्ट है, और पांचवा इसके अंदर आपको स्टोरेज ज़्यादा दी गई है। बस ये फाइव जी नहीं है, बाकी तो वैसे देखा जाए तो ज़्यादा खूबी आपको Realme 8 के अंदर ही मिलती है क्वालिटी वाइज, यही ज़्यादा बढ़िया है Note 10T से। मुझे दोस्तों पर्सनली वैसे Realme 8 ही ज़्यादा अच्छा लगा। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके क्या आप फाइव जी की वजह से Note 10T लेना पसंद करेंगे या फिर आपके लिए बाकी खूबियाँ जैसे कैमरा, इसी के साथ बढ़िया डिस्प्ले, ये चीज़ें मैटर करती हैं, आप Realme 8 लेना पसंद करेंगे फोर जी के साथ। ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे दोस्तों Realme 8 ही पसंद आया, वैसे मैं आपको Realme 8 ही सजेस्ट करूँगा। आप बताइएगा आपको कौन सा अच्छा लगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटे का निशान दबा के ऑल पे क्लिक कर दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो आप दोस्तों के साथ शेयर कर दिएगा इस वीडियो को ज़रूर Whatsapp पर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।